दोस्तों सबसे पहले मैं आज ये करना चाहता हूँ कि जीवन के हर कदम पे खर्च ही खर्च है उसी तरफ से जीवन के हर कदम पे आप कसम खा लिजिए कि बचत करना अनिवारी है बचत जादा से जादा करिए दोस्तों जब बचत आप कर पाएंगे तभी आप आगे का कुछ अच्छा सोच पाएंगे जीवन में करने के बारे में तो बचत बहुत जरूरी है जीवन में बचत ही प्रगती का सुचक है यह आप ध्यान रखें दोस्तों अगर आपने सही रूफ से बचत किया है तो प्रगती का रूफ होगा और उसके बाद आप जब इन्वेस्ट करते हैं तो जिम्मेदारी आपकी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है जीवन में क्योंकि इस सही जगर पर बचत करने के बाद सही जगर इन्वेस्ट करना वो सबसे ज़्यादा जरूरी है और उसी के लिए हमें स्टेडी करना चाहिए इन्वेस्टिकेशन करना चाहिए एनलिसिस करना चाहिए या अपने से सीनियर का सला लेना चाहिए जब भी आप इन्वेस्ट करने के विबारे में सूचते हैं तिलिए इस सब्टों के साथ मैं आपको कुछ खास रुप से यह करना चाहता हूँ दोस्तों कि और मेरा एक टारगेट एचिव हो गया हाँ दोस्तों ICIC bank जो मैंने 9 दिसंबर ठीक आज से 18 दिन पहले यह मेरा part 4 चल रहा है और part 3 आप देख लिजे मेरा लिंक में आप देख लेंगे आज ही उस समय मेरा target price एचिव किया था 520 का और उसी दिन मैंने डिकलेर किया था कि आने वाले दिनों में महिनों में यह निश्चित रूफ से भाव टेच करेगा 550 तो आज ही target price एचिव हो गया मेरा दोस्तों 550 ICIC bank ने टेच कर दिया और ICIC bank भी अपने रूप में बहुत ही मजबूत देख लिए आज इसका closing price 549.40 as on 27 December 2019 के नुसर और market capitalization देखे दोस्तों पिछना वीडियो में आप market cap देखे और आज का market cap देखे 355,310.36 करोज 355,310.36 करोज आज का high जो टेच किया वो 52 weeks high की तरफ ही रहा 550.50 तो दोस्तों खास रूप से इसमें अब काफी मजबूती आ गई है वे ICC bank के शहर में और उससे भी ज़्यादा जरूरी यह देखना है कि अब यह यहां से कहां जाएगा यह सबसे बड़ा प्रशन है जिसका उत्तर बस मैं अब देनी जा रहा हूँ देखी जिस तरह से आप देख लीजे पिछले जस यह 18 दिन में ही 18 डेज में ही इसने 30 रुपे का टार्गेट प्लस किया केवल 18 दिन मेरा पिछला वीडियो 9 दिसंबर का था आज 27 दिसंबर तो इक हिसाफ से 18 दिन में ही यह टार्गेट ही हुआ है तो जिस दिन और रेशो के हिसाफ से मेरा जो कैलकुलेशन है क्योंकि मार्केट में उतार चड़ाव तो आना निश्चित है तो फिर एक बार नीचे भी होना है फिर एक बार थोड़ा नीचे आए और फिर एक उपर की तरफ तो फ्रेश बाइंग और एक्टिव बाइंग जब होगा वो 51-52 के बाद उसमें एक्टिव पाटिसिपेशन ज्यादा होगा तो उस हिसाफ से आने वाले महिनों में अब तो महिना जन्वरी 2020 लग जाएगा यह तो आप जानते ही हैं तो उस हिसाफ से इसका भाव टच करेगा एक्जेक्ली 590 रुपिस दोस्तो यस 590 रुपिया यह आने वाले दिनों में महिनों में निश्चित रुप से टच करेगा और निश्चित रूफ से आप भी देखेंगे, हम भी देखेंगे कि ये भाव 590 रूफिस निश्चित रूफ से ICSA बैंक टच करने वाला है आने वाले दिनों में और महिनों में बस दोस्ते यही खास करना था आज मुझे आपकी जानकारी के लिए और जब भी आप इनवेस्ट करें, लिमिटेड इमाउन्ट से करें थोड़ा-थोड़ा इनवेस्ट करेंगे तो ज्यादा अच्छा है इमोशनल होकर कभी हेवी एमाउन्ट का इनवेस्ट न करें यह मेरा एक पर्सनल सला है इस बारे में और दोस्तों आप तो जानते ही हैं कि हमारा membership है, मैं तो यही कहूंगा, आप हमारे academy का membership लीजे, आप निश्चित रूफ से कमाएंगे, आप निश्चित रूफ से यहाँ पैसा बनाएंगे, स्रिफ आपको एक सहियम रखना होगा, पैसेंस रखना होगा, जो बहुत जरूरी ह दूसरा हमारा portfolio management services है, जो पूर नरूफ से कारीरियत है, अगर आप long term में प्लान करते हैं, तो portfolio management services अच्छा है, अगर आप short term में प्लान करते हैं, तो membership हमारे academy का सबसे best है, और उसे इसाफ से आप अपना portfolio review कराना है, तो उसके लिए हम हाजीर हैं, और उसके साथ साथ, अग इसमें भी हमारा कारीर सही रूप में चल रहा है, इंट्राडे ट्रेडिंग के बारे में भी, इसकी भी जानकारी आप ले सकते हैं, आप whatsapp में message कीजिए, मेरा whatsapp नमबर आपके सामने ही जलक रहा है, बस उसमें आप message कीजिए, और इसकी पूरी जानकारी फ्राफ्त कर रहे चलिए फिर मिलते हैं, फिर मिलते हैं इसकी जानकारी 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 झाल झाल